दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज एक बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी लेके आए हूँ। एक से दो मिनट लगेंगे, आप प्लीज़ सुन लीजिए, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। ये मेरा वादा है है ना? आप प्लीज़ सुनिए तो। एक राजा थे, राजा का एक फेवरेट हाथी था। वो हाथी फेवरेट क्यों था? ऐसे ही होगा क्या? उसमें गुण था। गुण ये था कि वो हर युद्ध राधा, राजा को जिताता था। राजा को उस पर उतना ही गौरव था, उतना ही वो उसके ऊपर अपना दिल छिड़कते थे। तो समय अनुसार हाथी थोड़ा वृद्ध हुआ। तो राजा बोले कि भाई अब इसको युद्ध में ले जाना उचित नहीं होगा, क्योंकि उसकी उम्र ढल रही थी थोड़ा और वो वृद्ध हो गया था। लेकिन वो राजा का बहुत फेवरेट था, बहुत ही प्यारा हाथी उसका राजा का गौरव था भाई। तो उससे लगाव उतना ही था और राजा उसकी देखरेख में कोई कमी नहीं करवाते थे। वो एक वीआईपी ट्रीटमेंट उसको मिलता था उस उस हाथी को। एक दिन की बात है कि हाथी जंगल की तरफ़ गया और पानी पी, प्यास लगी उसको तो तालाब की तरफ़ गया, लेकिन उस जहाँ पे वो पानी पीने गया वहाँ पे बहुत सारा मिट्टी था, वो दलदल दलदल का रूप लिया था, तो वहाँ पे वो हाथी गया और फंसता गया थोड़ा। जितनी वो कोशिश करता वो फंस रहा था दोस्तों। तो इसी संघर्ष की आवाज़ पहुँची तो राजा और सब लोग मिल के आ गए उसको बचाने के लिए, बट कोई भी योजना काम नहीं आई। वो राज, वो हाथी फंसता ही जा रहा था, उसको निकालना नामुमकिन सा हो गया था। तो उसी बीच एक मंत्री, उनको लगा कि भाई क्यों ना हम इसको, ये क्योंकि ये एक योद्धा है और हर युद्ध वो जिताता था राजा का, तो वो जो युद्ध का नगाड़ा था उसको बजाया गया। वो युद्ध के नगाड़े जब उसके कानों में गए तो यकीन मानिए उसकी ताकत सौ गुना बढ़ गई, उसकी योजनाएँ, उसका दाव पेच में बहुत अंतर आ गया। और और कोई नहीं, उसने खुद अपने आप को उस दलदल से निकाला। तो यहाँ पे क्या आप सीखे कि गुण आप में है, आप में ही वो ताकत है, आपके अंदर वो ताकत है, बस चाहिए तो उस ताकत का इस्तेमाल। और देखिए आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, आप खुद उसमें से आपकी समस्याओं से एकदम एक विनर की तरह बाहर आएँगे।
और ये पॉजिटिविटी आप ज़रूर फैलाइए, हर जहाँ पे भी मौका मिले आप पॉजिटिविटी फैलाइए। आपको करना कुछ नहीं है, बस आपके अंदर के बल को जगाना है, आपकी ही ताकत आपको पहचाननी है। आप ये विनर रहेंगे, ये मेरा वादा है। तो आपको कैसी लगी ये स्टोरी? अच्छी लगी तो please like, share and subscribe करिए। बहुत लोगों की ज़िंदगी बनेगी। धन्यवाद।